पच्पन और पिचानवे हर ओम्र के लिए यकसा मुफीद मफाद आम्मा का आलम बरदार जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें और बिल आइकन प्रेस करना न पूलें रबानी दस्कॉलर यूट्यूब चैनल मैं चाहूंगा कि यहां पर संजु बाबा माइक पर तशीब लाए और दाक्तर अकील एमद पहजी साहब के तालुक से आपके जो इहसासाथ हैं आपके जो तासुराथ हैं वो आप यहां पर सामयन के सामने पेश करें आज के कारेक्रम के अध्यक्त अधर्निय है अजी साब के बड़े भाई और सभी मन कर उपसी अधर्निय है और मेरे सामने बैट हुए आप सभी मेरे माता पिता बेहन बेंदू सभी को मैं कोटी-कोटी प्रणाम करता हूँ मुझे तो आज एक बाता खुशी भी है गरव भी है कि महिने अध्यक्त अधर्निय की खुदा हो अल्ला हो भगवान हो गार हो इश्वर हो कोई भी हो यह जो भी है जो भी इस राच्ते में बगवान ने बना है अल्ला ने बना है जो नेक बन गया तो नेक अजमें इस दुनिया में कोई भी पुरुशार्त कर सकता है उसका इज्यक्रिशन माइने में कुछ भी नहीं होता है काली उन्हों ने जो रहा बनाया है हमें एक गाड़ी तो हमारे हाथ में दी दे है भगवान ने उसके उपर ड्राइवर बनके हमें चलना है सही धंग से गाड़ी चलाया चलाना है या नहीं चलाना है गाड़ी सही धंग से नहीं चलाए तो हम दर्या में भी गिर सकते हैं और हमारी जीवन की गाड़ी सही धंग से चलाई ही तो हम ए बेडा पार भी कर सकते हैं अईशे अदमी मेरे सामने है दॉप्टर अकिल अमध थैजी साहजी मुझे तो आज एक खुशी है कि 25 साल इन्होंने इस दुन्या में शेवा की है मुझे तो पता भी नहीं था मैं उन्हें उनसे दो साल से जानता हूँ मैं पतंजली का बड़ा एक योगशिक्शिक हूँ हरिद्वार से बना हूँ पहले तो दो चार्ज एक घर का मैं एक कृमूख भा पीच में 2011 में मेरा एक एकसिड़न हो गया एकसिड़न की वज़ज़ से मेरे रेड के हटी में बहुत प्राबल्म हो गई प्राबल्म की वज़ज़ से में योग नहीं कर पाता था जितना योग करना चाहे जितना असन करना चाहे और मुझे सब दंग से चलना ने आता जा सिदन से खड़ा नहीं हो लगा तो बहुत जगह पैसा खर्च किया, मेरे पास पैसा है दुन्या में जितने भी अच्छे अच्छे डॉक्तर्स है न उसके पास गया, एक दिन के 20 अजार लेता है उनके पास भी गया, उनके पास भी फेजो तेरिपी की, तो नासिक हो, पुना हो, बंबई हो, सब जगे घुमने के बाद, इतना परेशान हो गया, कि मुझे एक दो घंटा सोना है, तो एक पेन कुलर लेना परता था, दो घंटा सोने के लिए, इसका मतलब रात में एक ही गोली ले सकता है, आतनी जादा सी जादा, तो दिन में एक घंटा सोना है रात को, तो एक गोली लेना परता है, बहुत परेशान था, इधर उधर भटक रहा था तो मुझे यहां का एड्रेस यहीं से कोई हमारे चालिज बाव में टीचर है और वही इस सांसा में मेरी मिसेज भी काम करते टीचर का तो उन्हों ने कहां मैडम जी एक ऐसे गर्दी है अट्डी के बारों में आप सब कर लिया है तो उनके पास भी एक बार जा क्या है तो तुरंत महीं ने गाड़ी नेका लें इनके पास आ गए तो भही आप तो चार दिन आना पड़ेगा अच्छी बात है पहले दिन तो मैं बहुत परेशान हो गया इनका क्लीनिक देखकर ही मैं परेशान हो गया कि इतने बड़े-बड़े क्लीनिक मैं ने देखे वहां कु पहले दिन कुछ नहीं एक आदा मेट के उसे में कुछ मशाच किया मुझे तो उड़तीन माएं बीना बोली चार घंडा सो गया पहले दिन तुरंत लाग मुझे मिल गया दुसरे दिन की मसाच से पूरी रात बर सो गया तुसरा दिन तो बहुत अच्छा गया तो उते दिन उन्होंने क्या सिटिंग क्या कुछ नहीं किया मेरे पास बहुत रिपोर्ट है बहुत एमराय है शिदी स्क्यान है कि आज सके जितने भी डॉक्तर है वो डॉक्तर बोले मुझे कि भया ऑपरेशन की बिना किसी इस दुन्या में आपको किसी ने चल के दिखाया तो हम डॉक् करता था लेकिन तकलिक ब्रांस करना पड़ता था और पाच्वे दिन से मैं मेरे खाल से दो साल होगे डॉक्तर साथ मैं तुद आयर्वेत्ता बिजनेस करता हूँ पता जिले का बहुत बड़ा बिजनेस करता हूँ तो मैं मुझे जैसा ही फाइदा हुआ तो मैंने सोच लिया कि दुनिया में दर्द करने वाले भी बहुत लोग है गरीब भी बहुत लोग है इतना मैं नहीं इतना पैसा खर्च कर नहीं सकते इसलिए मैं फैजी साथ से बिंती कि कि मेरे 40 गाव शहर के लिए आप आईए तो मैंने कम से कम 3 शीवर लगवा कर हजार से ज्यादा लगव उतको फाइदा पहुचा है वो तो मेरे वो मेरे सब पेशन्त है एक आत्मे का कम से कम 4-5 शाजार रुपे महीने का वो खर्च करना परता है अईरवेदिक में लिए तो एक हजार से ज्यादा लोग मैंने इन से तंदुष्ट करने पाद मेरे पास स कुरार मार लिए लेकिन मुझे बहुत अनंद हुआ कि हजार लोग का संदुरुस्त है उनकी वजह से दो-चार हजार लोग यहां आतर तंदुरुस्त बने और मुझे खुदा के काम करने का बहुत नेक मौका मिला आद मुझे इस बास का भी दोर होता है कुम अच्छा लग लेकिन आज मुझे खुरान की सुनने को मिल गया तो मैं खुप खुप नसीब हूं कि दुनिया में भगवान की बाते सुनने के लिए हमारे नसीब में भी कुछ होना चाहिए जब तक हमारे नसीब में आईशी बाते सुनने के लिए कुछ मौका ना मिले बगवान का अशिर वहां तक हम नहीं पहुच सकते, मैं 40 गाहों से ये सुनने के लिए यहां तक पहुंच गया, इसलिए भगवान का मुझे बहुत अशिर्वाद है, दुआ है, ऐसा मैं चाहता है। आए तो पुनशार्क करके दुनिया की शेवा करो, और एस शेवा के लिए उनको इस जनम मला है। मैं तो चाहता हूँ कि बहुत बड़ी अमर मिले और दुनिया की शेवा करते रहे। इस बात से मैं बात तो समफ्ट करता हूँ और विदाई लेता हूँ और धन्नेवाद चाह उसके लिए क्या धन्यवाद है क्या क्योंकि जैसे कि हमने बहुत देखा है जैसे कि सामी रामदेव जी इतने पुर्वत से जानता हूं उनके पास एक cycle थी, cycle, फुटी फुटी एक cycle थी, आज उन्हों ने इतना फुरुशार्थ किया, उनका भी education बहुत कम है, इनका किसना है मुझे पता नहीं, लेकिन इतना फुरुशार्थ किया, आज इस देश में एक सपाच नमबर में औरीच है, इतना बड़ा बिजनेस, किया तो मेने इसलिए कहाथ आचको कि इस दुन्या में नेग इंसान को वाला को बिहकत सब्सक्राइं है safest को यहां क्योंकि भगवान भी तरश रहे मानअव जाती के लिए मुझे भगवान की दरश जोसारuencia इशसे एक Gplaces को समयन उना जाए और नेक इंसान बनने के लिए कि वे उनको बहुत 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 रखा तहुत कि इतना अच्छा लगा इसलिए फीर से मैं चाली गाव की तरफ से और मेरे पतिन जिली परिवार की तरफ से मैं जनगाव जिले का भी प्रमुक हूँ तो इसका कारण यह है कि वो मैं खड़ा नहीं होता तो पद महीं नहीं लेखाता क्या जब खड़ा हो गया तक दो साल ते मैं वुश पत्तर भी काम कर रहा हूँ बहुत बड़ा प्लद है वो जिले के लिए क्योंकि सामिराव जिस भाइजी सहाब मुझे जानते हैं उसी तरफ से मुझे नजदिक से हम बेट मिलते हैं देखते हैं सुनते हैं और हमें भी वो जानते हैं तो इसका कारण है एक बार मैं बतन जीनी परिवार से 40 गाव के और से उसे धन्यवाद कहिता और मेरी बात को समाप्स करते हैं ज़ी देगा आमिर मुहमद इदरीज सहाब जो है वो अभी अभी तश्रीप लाए हुए हैं और वो डाक्तर अकिल फैजी सहाब का इसक्वाल करना चाहते हैं मैं गुजारिश करता हूँ कि अजराय करम इससे तश्रीप ले आए श्री नारायन माणोने सर ने इंतहाई मुफसल अंदाज में बड़ी तफ्सील के साथ आपने तमाम तजरुबात को यहाँ पर बयान किया और जिस तरह से दाक्तर अकिल फैजी सहाब के दस्त मबारक से आपको शेफा मिली और आप खड़े हुए और चालिस गाओं में आपने उन्हें मदू करके जिस तरह से केम्प का इनेकाद किया और जहां ऐसे इंसान कम मिलते हैं इस जिन्दगी में कि जब अपना फायदा हो जाए तो वो दूसरों का भी फायदा सोचते हैं और श्री माड़ाने सर ने वही काम किया कि जब उन्हें महसूस हुआ कि डाक्टर अकील फैजी साहब के पास से एलाज करवा के मुझे काफी अच्छा महसूस हो रहा है तो आपने एक बड़ा प्रोग्राम एक बड़ा मेडिकल केम जो है वो 40 वो में मुनकित करवाया और डाक्टर अकील फैजी साहब को वहाँ पर मदू करके नाजिन साहब और अकील साहब और उनके सारे मौाविदीन ने दिन भर में तकरेबन हजार से जायत पेशन्ट को जो है वो चेक किया और उनका एलाज करने की पूरी-पूरी कोशी की शायर ऐसे ही शक्सियात के लिए कहता है कि हमारे नाम से शमा जलाओ महफिल मे हमारे नाम से शमा जलाओ महफिल मे हमारा नाम जमानत है रोशनी के लिए हमारे नाम से शमा जलाओ महफिल मे हमारा नाम जमानत है रोशनी के लिए हमारे बाद अन्देदा रहेगा महफिल में बहुत चिराग जलाओगे रोष्णी के लिए तो ये रोष्णी फैलाने वाली शक्तियात हैं जिने आपने आप में जब फायदा मैसुत होता है तो वो दिगर हज़रात का में फायदा सोचते हैं हम इस मौके पर डाक्टर वैदुल्ला फारुकी साथ जो के नाइब त्रिंस्पल के ओधे पर रहते हुए सुबक दोस हुए है आज हमारे सेतल जल्लो अफ्रोग हो रहे हैं मैं आपका इस्तिक्वाल करता हूँ खुशामदीत कहता हूँ और उनके साथ साथ डाक्टर शारिक एमस साथ ही यहाँ पर तश्रीफ लाए मैं चाहूंगा के सुहेल एमस साथ जो है वो डाक्टर वैदुल्ला फारुकी साथ की खिद्मत में शाल और गुल देकर उनका इस्तिक्वाल करें यकिनां अपनी मसरुफियात को बालाय ताक रखते हुए डाक्टर अकील एमस साथ की मुहबत में यहाँ पर मुज़द मैमानान जोग दोग तश्रीफ ला रहे हैं और भी मुझे नाजिम भाई के जरीए से मालु हुआ कि कुछ हमारे मुज़द मैमानान रास्ते में है वो भी अनकरीब यहाँ पर तश्रीफ ला रहे है स्वाल अमस साथ वो वईबुल्ला फारती साथ की खित्मत में शाल और गुल का नजाना पेश करके उनका इस्तिक्वाल कर रहे है मैं डाक्टर शारीक अमस साथ की खित्मत में भी गुल और शाल पेश करना चाहूंगा मैं जहीर अप्बास से बुदारिश करता हूँ कि आप अपने हाथों से डाक्टर शारीक अमस साथ की होसला अभजाई करें उनका इस्तिक्वाल करें कि यकीनन ये भी अपने दवाखानों को छोड़ कर यहां पर आज तशीव लाए हमारे प्रोग्राम को चालचान लगाया अपनी शिर्कत दर्ज़ करवाई आपका शुकरिया आईए इस मौके पर मैं हमारे अपने शहर की एक शप्सियत मौतरम अबुजर साहब से दर्खास करता होके माइक पे तशीव लाए और अपने ताक्सुरात अपने इहसासात का इजार करें मौतरम अबुजर साहब चीते का जिगर चाहिए चीते का जिगर चाहिए साही का तजस्थ चीते का जिगर चाहिए साही का तजस्थ दुन्या नहीं मंदान जवा कर्श के लिए संद्थ अज़ाद बड़ी खुशी है कि मैं कैसी सक्षियत के लिए कुछ लबकुशाई कर रहा हूँ जो मेरी अपनी मैंने जब से इस महले में आया हूँ जब से देखा हाँ हूँ कि ये सिर्फ खिद्मक ज़र रहे हैं उन लोगों की जो अपनी से हथ देदार आ चुछे हैं जैसा के अभी एक मैं तो मरीदी करूँगा अकीज आपके मरीद साहर आपने जो गुदार पेश की बड़े खुशी हुई के चैलेंजिंग काम उनों ने किया आप यकीन जानिये तंद्रुस्ती हजार निमत है इस निमत के तहपुत और बका के लिए इलाज और मालजिया की जरूवत पड़ती है आज मेडिकल लाइन में एड्मिशन पाना जो इस्ट्रुइल का लाना है गरीब लाना तो सोच भी नहीं सकता कि मैं डॉक्टर बनूदा बड़ी मिश्किल बात है बगर अकेल साहब ने जो अमली जिंदगी में जो कदम रखे जो पैरा मेडिकल शोवे का जो उन्होंने डिमोंस्ट्रेशन किया है कभी मरीज इस तरह से भी अच्छे होते हैं डॉक्टर, M.B.B.S, आर्टर्पेट्स, डॉक्टर्स सब सिख कराते हैं मगर इनके पास लाँने जो फंद दिया है वो उससे कहीं अलग है ये सब डॉक्टर्स सब जानते हैं कि नसे कहा है, हेडिया कितनी है मगर उसका सेटिंग के किस तरह से करना डॉक्टर्स अकील साथ से सिख किया है अकील फैदी सारी जिंदगी अपने खिसमाद देते रहे और बहुत लोगों ने ये कहा कि बहुत धेल पैसा लेते होगे बहुत जादा पैसा लेते होगे मगर जब भूते हैं कि जाईए अभी लाज कीजिए तेन दिन के बाद लाज जब मकबल कर लेते हैं तो मामूली सी रकम जो तवक्तों के खिलाफ होती है मामूली की रकम देकर वो खुशहाल जिंदगी गुशारने के लिए रहाँ धुआ हो जाता है अज बड़ी खुशी की बात है कि डौक्टर अकील का ताजूफ एक अलग अन्दाज से हुआ एक चैलेंजिंग डौक्टर की हैसित से उनका अध्रय उनका ताजूफ हुआ ये हमारी लिए बाद से खुशी का माम उनके तालोग से जितनी वादे कहें जाएं वो कम है मैं चाहता हूँ कि मुक्लसर यहीं अपनी बात को ख़तम करते हुए उनके अल्लाद आलाद के सामने दस बज़गवा हूँ कि अल्लाद उनको लंबी उम्र दे और जिस्मानी ताकत के साथ वो इनसानी ख़ते रहें वाकिरों दावरान हर उम्र के लिए यकसा मुफीद मफाद आमा का आलम बरदार जरूर सबस्क्राइब करें लाइक करें शेयर करें और बिल आइकन प्रेस करना न भूलें रब्बानी दे स्कॉलर यूट्यूब चैनल बंबानी दे स्कॉलर यूट्यूब चैनल लाइक करें शेयर करें और बिल आइकन प्रेस करें रब्बानी दे स्कॉलर यूट्यूब चैनल झाल